Hello dear student, Doubtnut की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट गाइडेंस लेकर आए हैं जो कि आपकी पिछली डिमांड के आधार पर है और आपके डिमांड पर हम आज लेकर आए हैं कि किस तरीके से हम अपने बोर्ड में बायोलॉजी की पढ़ाई करेंगे कि हमारे नंबर टॉप क्लास आएंगे। यानी कि पिछले गाइडेंस में हमने आपको बताया था कि किस तरीके से हमें बायो की पढ़ाई करनी है और उसी में हमने आपसे ये प्रश्न किया था कि क्या आपको Syllabus डिटेल जानने में आपको रुचि है, तो आपने बोला यस मैम बिल्कुल, हमें बताइए कि हमारा Syllabus क्या है, कितने नंबर के क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से उठते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे आज अपने सेशन में यही बताना कि कौन से चीज़ या फिर कौन सा चैप्टर आप पढ़ो जिससे आपको ज़्यादा नंबर का प्रॉफिट हो। शुरू करते हैं बायोलॉजी के Syllabus से यहाँ पर, और ये जो हमारा बायोलॉजी का Syllabus है उसमें आपको पता है टोटल यूनिट है पाँच। ये जो पांच यूनिट है इसमें से अगर हम अपनी पढ़ाई की बात करें तो हम पहला यूनिट खत्म कर चुके हैं और दूसरे यूनिट को खत्म करने के रास्ते पर हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये पूरा का पूरा जो यूनिट है वो सत्तर नंबर के पेपर से आएगा, यानी आपका जो एग्जाम होता है वो ऑल टोटल सौ नंबर का होता है। ठीक है, आपका एग्जाम कितने नंबर का होता है? हंड्रेड मार्क्स का। तो हमने सौ नंबर का तो पेपर लिया, चलिए इसको रेड पेन से लिख लेते हैं। हमारा जो टोटल मार्क्स है, टोटल जो मार्क्स है हमारे बोर्ड एग्जाम में वो है सौ। ठीक है, किसकी बात हो रही है? सिर्फ बायोलॉजी सब्जेक्ट की। इस सौ में से हमारे पास सत्तर मार्क की थियरी पूरी की पूरी आएगी और तीस मार्क्स में हमारे प्रैक्टिकल होंगे। ठीक है, जिसमें आपके वाइवा और बाकी सारी चीजें इंक्लूड की जाएंगी। लेकिन हम यहां पर आपको बताएंगे कि सत्तर नंबर आपके बुक में से किस चैप्टर से कितने आएंगे। जैसा कि आपको पता है हमारे पास टोटल फाइव यूनिट्स हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, और इन पांचों यूनिट से टोटल सत्तर नंबर के क्वेश्चन आते हैं। यानी पहला यूनिट सोलह नंबर के क्वेश्चन लेकर के आएगा, दूसरे यूनिट से बीस नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तीसरे यूनिट से बारह नंबर के क्वेश्चन आते हैं, चौथे यूनिट से भी बारह और अंतिम यूनिट से दस नंबर के क्वेश्चन।
ये सारे जब हम ऐड करेंगे तो हमें 70 नंबर मिलेगा। और अब हम यहाँ पर ही आपको नहीं छोड़ सकते, हमने ये तो बता दिया कि किस यूनिट से कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे, लेकिन हम साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि कितने चैप्टर से कितने कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी बायोलॉजी की पहली यूनिट से कितने नंबर के क्वेश्चन बनते हैं उसको जानते हैं। आपको पता है हमारा पहला जो यूनिट है वो है रिप्रोडक्शन, और रिप्रोडक्शन यानी जनन, जीवों में जनन जिसे आप कह रहे हो, वो जो चैप्टर है उसमें टोटल तीन चैप्टर है, वो यूनिट जो है उसमें तीन चैप्टर है। पहला पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, मानव जनन, जनन स्वास्थ्य। इन तीनों को मिलाकर 16 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन से 7 नंबर का क्वेश्चन आएगा, मानव जनन से 6 नंबर के क्वेश्चन आते हैं और जनन स्वास्थ्य से 3 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। यानी इस पूरे यूनिट से कितने हो गए? 16 नंबर के क्वेश्चंस। और हमने आपको 90 डे सीरीज में ये यूनिट खत्म कर ली है, जाइए और अपना 16 नंबर पक्का कर लीजिए। नेक्स्ट यूनिट पर फटाफट आगे बढ़ते हैं और दूसरी जो यूनिट है वो है जेनेटिक्स की यूनिट। और अभी हम रिसेंट में जेनेटिक्स ही पढ़ रहे हैं। जेनेटिक्स हमारी पूरे के पूरे बोर्ड syllabus में बायोलॉजी के सबसे ज्यादा नंबर के क्वेश्चन इसी यूनिट से आते हैं और इसमें भी आपके टोटल तीन चैप्टर हैं। पहले में वंशागति के बारे में पढ़ना है, सिद्धांत वगैरह, दूसरे में हमें आणविक आधार पढ़ना है और तीसरे में एवोल्यूशन पढ़ना है। और ये तीनों चैप्टर में पहला जो चैप्टर है वो आठ नंबर का आएगा जेनेटिक्स का, जिसमें हम मेंडल के नियम वगैरह पढ़ते हैं। दूसरा जो चैप्टर है जो अभी हम रिसेंट टाइम में पढ़ रहे हैं, जो मैं बार-बार कहती हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, अगेन इससे आठ नंबर के क्वेश्चन आते हैं और एवोल्यूशन यानी विकास से हमारा चार मार्क का क्वेश्चन आएगा, यानी हाई वेटेज इस यूनिट ने उठा रखा है। कितने नंबर का? बीस नंबर का। कितने कितने क्वेश्चंस से रिलेटेड, नंबर से रिलेटेड चैप्टर्स आते हैं आई होप। आठ नंबर के वंशागति विविधता के सिद्धांत, आठ नंबर वंशागति के आणविक आधार और चार नंबर के क्वेश्चन विकास चैप्टर से आएंगे। चलिए हमने दो यूनिट तो सफाया कर दिया, अब हम तीसरे यूनिट पे चलते हैं जिनसे टोटल बारह नंबर के क्वेश्चन आते हैं और वो चैप्टर है मानव कल्याण में जीव विज्ञान, यानी कि किस तरीके से हम अपने आप को स्वस्थ रखेंगे, रोगों के बारे में पढ़ेंगे, ये सारे चैप्टर्स इस यूनिट में आएंगे। पहला है मानव स्वास्थ्य तथा रोग, जिसमें डिजीजेस के बारे में पढ़ना है। ये टोटल नौ नंबर के क्वेश्चंस लेकर के आता है। मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव यानी माइक्रोब्स हमें डेली लाइफ में कैसे हेल्प कर रहे हैं।
तीन नंबर के क्वेश्चन इससे आएगा और टोटल 12 नंबर ये यूनिट अपने पास रखता है। अगले यूनिट पर चलेंगे और वहां पर भी देखेंगे कि कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं। अगले यूनिट जैव प्रौद्योगिकी यानी बायोटेक्नोलॉजी से भी 12 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है। इस यूनिट में सबसे पहले हम सिद्धांत वगैरह पढ़ेंगे बायोटेक्नोलॉजी का और फिर हम उसके एप्लीकेशंस पढ़ेंगे, उसके प्रयोग पढ़ेंगे। और ये दोनों ही चैप्टर बराबर बराबर नंबर में आते हैं, यानी छह नंबर में हमारा जो चैप्टर आएगा वो है जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम और छह नंबर में जैव प्रौद्योगिकी एवं उसके उपयोग। अब बचा भाई हमारा लास्ट यूनिट जो कि है पारिस्थितिकी। पारिस्थितिकी से 10 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। इसमें भी तीन चैप्टर्स हैं। पहला है जीव और समष्टि, पांच नंबर का क्वेश्चन, पारितंत्र तीन नंबर का क्वेश्चन, जैव विविधता और संरक्षण दो नंबर का क्वेश्चन। यानी ऑल टोटल इस यूनिट से कितने नंबर के क्वेश्चन आए? दस नंबर के। एक बात मैं बता दूं आपको, ये सारे के सारे यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने नंबर कहाँ से आ रहे हैं, कौन से यूनिट पर ज़्यादा मेहनत करनी है, ये सब आपको मैंने बता दिया है। मेरी मानो तो सारे यूनिट ही इंपॉर्टेंट हैं और हर यूनिट से आपको वेटेज उठाना पड़ेगा क्वेश्चंस का और आपका नंबर बहुत ही अच्छा आएगा, मुझे ऐसी उम्मीद है। यहाँ पर हमने आपको बताया कि पूरी बायोलॉजी में जितने यूनिट हैं उसमें से कौन से यूनिट से कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं और कौन सा चैप्टर कितने नंबर के क्वेश्चन लेकर के आता है, ये सारी बातें। अब मुझे लगता है कि आपको ये हेल्प हो गया होगा कि किस चैप्टर पर ज़्यादा मेहनत करनी है। जाहिर सी बात है, नंबर अच्छा लाना है तो सारे के सारे चैप्टर्स पे मेहनत करनी होगी, लेकिन अगर लास्ट टाइम में जल्दी जल्दी पढ़ना है तो जो चैप्टर ज़्यादा नंबर का है उस पे ज़्यादा ध्यान देंगे। लेकिन अभी हमारे पास बहुत टाइम है और हमारी 90 डे सीरीज चल भी रही है, तो हम सारे चैप्टर को इक्वल टाइम इक्वल मेहनत देंगे ताकि बारहवीं के बाद जो भी कोर्स हम करने जाएं उसमें हमें बिल्कुल कोई भी दिक्कत की सामना ना करना पड़े। तो यहाँ पर हम विदा लेते हैं आपसे, लेकिन एक और उम्मीद छोड़कर जा रही हूँ, आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, हम ज़रूर उस पर देखेंगे या फिर हम उस पर वीडियो लेकर आएंगे। तो आज की ये जो वीडियो है वो आपके Syllabus से रिलेटेड है, जिसमें आपको बताया गया कि बायोलॉजी कितने नंबर के पेपर में आती है, किस यूनिट से कितने नंबर का पेपर आएगा और चैप्टर के हिसाब से भी हमने आपको नंबर बता दिए। चलिए विदा लेते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो कैसी लगी कमेंट करिएगा और एक चीज मत भूलिएगा कि आपको बताना है अगला वीडियो किस टॉपिक पर आप चाहते हैं।
Thank you so much guys.